नमस्कार दोस्तों आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस YouTube चानल पर दोस्तों आज के इस स्टुडियो में हम देखने वाले हैं Kp2x11 मतलब Kp2xi versus SP2xi के पीच की जो मैच है क्रिकेट एसोशेंट टी टुएंटी की उसकी टीम ड्रीमिलियोन की विनिंग टीम्स में आपको दिखाने आलो जिससे कि आपको अच्छे खासे अर्णिंग हो सकते हैं या फिर आप ग्रांड लिग या स्मॉल लिग ज़रूर जीत सकते हैं जैसे कि मैंने मैच को हालेट करके तो आपको क्लिक कर लेनी है और अगर आपने अप तक टीम नहीं बनाई है तो आपको नीचे जो है क्रिएट को सिक्से को नहीं लेना है है बना सकते हैं यह सब बाते में आपको बताऊंगा लेकि दोस्तो वीडियो को शुरू करने से परे रिक्वेस्स करूंगा कि अगर आपने मेरे चाइनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजे दोस्तों और साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करके आल यहां पर देख सकते हैं कीपिंग में हमारे पास डबलू हुसेन को मैंने लिया है बाकि किसी और को भी फिलाल इस टीम में नहीं लूँगा अगली तो टीमों में में कुछना की पूरी कोशिश करूंगा हलां कि यह एक और ही किपर प्लेंग इलियोन में शामिल है बाकि आग चलते हैं बैटिंग पर बैटिंग में अगर बात करें तो एम शेहजाद को वण को लूँगा काफी जबद्स परफॉमस रहा है यूँ तारिक का भी परफॉमस अच्छा रहा है यह इन गूल का भी परफॉमस अच्छा रहा है और इसके अलाव में अली-ई-म्रान को लूँगा हाँ परफॉर्मस मिला जुला है लेकिन जरूर इनको भी अपने टेम में शामिल करूँगा अगर बात करें तो यहां पे भी एम शाहदत को लूँगा उसके बाद एम उस्मान को लूँगा और जेडखान को लूँगा तीनों का परफॉर्मस काफी शांदा रहा है काफी बढ़िया रहा है और काफी अच्छा रहा है तो इसलिए इन तीनों को इस टीम में शामिल जरूर करूँगा गेन बाजी की बात करें तो यहां पे आईशहा एम अली और अर्शय उल्ला को इस टीम में ले रहा हूँ इनका भी परफॉर्मस काफी जबदस्त रहा है त तो पाइली टीम बनाना तो काफी आसान था दोस्तों अभी नेक्स्ट पर क्लिक कर लेते और देख लेते कि कैप्टन और वाइस कैप्टन किसी बना सकते तो यहां पे थोड़ा मैंने हटके सोचा है दोस्तों जो एम शादत है उनको कप्तान शबादत है उनको कप्तान और इसमान को वायस कैप्टन बना रहा हूं दोस्तों यहां पर देख सकते हैं मघेख को पहले चाहे जाशात को और यांछ काफी ज्यादा यारे सब्सक्राय करने को प्रिविव करते हैं सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो यहां पर मेरे पास से डबलू हुसेन एंगूल बैटिंग की बात करें तो अली इम्रान यू तारिक और एम शेहजाद दोस्तों इन पाचों का परफॉर्मस काफी अच्छा रहा है पाचों ने अभी तक पूरी सीरीज में अच्छा परफॉर्मस के तो ज़रू आप इन पाचों के साथ चाह सकते अगर अल्राउंडरस की भी अगर बात करें तो एम शादत को ले रहो उसके बाद ए उस्मान को ले रहो और जेड़ खान को ले रहो तीनों ने बैटिंग में और बॉलिंग में इच्छा खासा परफॉर्मस के और काफी मुश्किल है इन तीनों में से एक को ड्रॉप करना आधिर एक यह उससे जादा को ड्रॉप करना तो अभी फिलाल तो पहली टीम में हम इन तीनों के साथ जरूर जाएंगे गेंद बात करते हैं तो यहां पर देख सकते हैं अग्ली जो दो टीमें रहने वाली दोस्तों वो बनाना बिल्कुल भी आसान नहीं है यहाँ पर देख सकते हैं अगर बैटिंग और मप की जगा क्याप्टन और वाइस क्याप्टन की बात करें तो यहाँ पर एम शाहदत को इस टीम का क्याप्टन मना रहा हूँ और ए उस्मान को वाइस क्याप्टन मना रहा हूँ दोस्तों अगर आप चाहे तो ए उस्मान को क्य और एमशादत को भाइस काप्टन भी बना सकते लेकिन फिलाल में इसी तर से रखूंगा आप उल्टा करना चाहिए तो कर सकते और साथ साथ अगर इस टीम में नहीं भी कर पाते तो अगर आप मल्टिपल स्टीम लगाते तो कही न कहीं उस्मान को क्याप्टन जरूर यहां पर देख सकते हैं शुरुवात में ही मैंने थोड़ा रिस्क लिया है जी अली को इस टीम में शामिल कर रहा हो इनका भी परफॉर्म्स ठीक्ठा करा इतना भी बुरा नहीं रहा है हालाक इनको चांस भी काफी कम मिले इसके बाद बैटिंग की बात करें तो फिर से पर यू तारिक को ले रहा हो एंगुल को ले रहा हो पिछली टीम में चार बैट्स मुन थे लेकिन इस टीम में मैं तीन के साथ ही जाओंगा अगर आल राउंडर की बात करें तो एम शादत फिर से है ए उस्मान है और यहां पे मैंने एक चेंज कर लिया है ज्या दोस्तों पहले ही बताया था कि ये टीम में काफी मुश्किल है जेड़ खान को मुझे ड्रॉप करना पड़ा है और एम जान जुनेत को इस टीम में मैं शामिल कर रहा है उनकी जगह पे हाला कि इनका भी परफॉर्मस अच्छा है इतना बुरा नहीं है फिर भी जेड़ खान मुझे ज्यादा बेटर लग रहे है लेकिन फिलाल मैं इनको शामिल करूंगा क्योंकि हर एक टीम में एक जैसी बनाऊंगा तो थोड़ा मुश्किल हो क्योंकि यह भी अच्छे खासे गेंबाज और इनको भी अच्छा खासे परफॉर्मसी नों ने किया तो जरूर इनको भी आप लेंगे तो फाइदेमन सावित हो सकते है और कुल्मला के अच्छे खासे प्लियर है दोस्तों यह भी नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और से प्लियर हम जब को पता है और काफी बढ़िया लोगों ने इनको परफॉर्मस के आधर पर कैप्टन और वाइस कप्टन भी बनाए चलिए दोस्तों एक बार फिर से टिम प्रिव्यू करते हैं तो यहां पर काफी चेंजेस किये मैंने जैसे शुरुवात में ही जी अली को लिया है एम शादत वापस है और उस्मान को भी स्टिम में शामिल किया अगर बात करेंगे इनबाजी में मैंने चार गेनबाजों को लिया है आई शाह को लिया है अमीर खान को लिया है अर्शुला को लिया है अली को भी स्टिम में शामिल करा तो यहां पर मैंने देख सकते लेकिन आपको काफी फाइदे मन साबित होने आले क्योंकि दोस्तों सोचिए अगर दोस्तों मैंने इनको लिया है यह तो थोड़े जरूर है लेकि दोस्तों अगर यह अच्छा परफोर्मस कर देते हैं तो आज आपको ग्राइड लिग जरूर जिता सकते तो इसलिए मैं इन इनों को इस्टीम में ले रहा हो जिससे आपको काफी फायदा हो सकता है आप इनकी वज़े से ही आखिर ग्राइड लिग भी जित सकते हैं तो कोई मतलब यह पर रिस्क नहीं लिया है कोई प्रॉब्लम ने रोस्तों जरूर आप इस्टीम को अगर आप ग्राइड के लिए एक स्मॉल लिए नहीं भी उस्केरेंगे तो भी कोई प्रब्लम ने लेकिन ग्राइड के लिए अपकोस आपको यूज करना ही करना है क्योंकि आपके चांसेज बढ़ जाएंगे अftig उस्तीम को अगर आप ग्राइड के लिए यूज करते हैं तो इस्टीम को भी समे भी अभ बनाई हैं वहने हाँ हलाकि keeping में मैंने वापस डबलु हुसेन को ले लिया लेकिन बैटिंग में अगर देखे करें एम शहजाद को ले रहा हूँ यू तारिक को और इनु तीनों को वापस लिया है इसके अलावा भी अगर देखेंगे तो यहां पर एस अली को भी मैंने शामिल कर लिया है पिछली दोनों टीमों में मैं इनको नहीं ले पाया था इसके बाद आल रोंडर पर चलते तो एम आडेमन सावित हो सकते यह भी क्लियर इसके बाद गेनबाजी के बात करें तो यहां पर आई शा को मैंने ड्रॉप किया है एम अली और अर्शुला को तो रखा है लेकिन तीसरे जो गेनबाज है यहां पर एम जहांगीर को भी इस टीम में शामिल कर लिया है तो यहां जहां किसे बना सकते हैं तो यहां पर चैलेंज था दोस्तों कि यहां पर मैंने जो सबसे बेस्ट ओप्शन थे वह सब यूद्ज कर लिए इसके बाद मेरे पास और भी दो ऑप्शन है जिसको मैं आभी तक किसी भी टीम में इनको मैंने क्याप्टन सबसे बढ़ी बदी बात तो इसे पहले एक पर फिर से टीम प्रियू कर लेते हैं सबसे पहले अगर देखें तो यहाँ पर मैंने कीपिंग में वर्सस वापिस डब्लो हुसायन को ले लिया इसके हाला अगर मेरे पास बैटिंग में देखेंगे तो चार बल्ले बाद्येया पर M-a यांप में जरूंगा कि कुछ प्लियर मैंने यहां पर यहां में पर रिस्की ज़रूर लिया है लेंकि दोस्तों वह आपको ज्यादा कराके दे सकते हैं क्योंकि अगर वह अच्छा पर्फरमस करते हैं तो काफी कम लोग है जिन्होंने उनको लिया है जिसमें से आप भी रहेंगे और आपको जादा से जादा फायदा हो सकता है इसलिए मैंने इनको शामिल किया है तो कुलमला के फिर से कोगा इस टीम को भी आप ग्राइंड लिख के जिएगा स्मॉल लिख के लिए यूज मत कीजिएगा ठोड़ा रिस्की में और रिस्क ग्राइंड लेना काफी अच्छी बात रहती है जितना रिस्क लेंगे उतने जितने की चांसेज भी बढ़ जाते हैं दो लेकिन बाकि जो दूसरों ने अच्छा पर्फॉर्मस के है उनकी वज़े से इनको किसी ने भी जादा क्याप्टन और वाइस क्याप्टन नहीं बनाया और यही आपके लिए प्लस पॉंट शापित होने आला है दोस्तों क्यूंकि इनका पर्फॉर्मस तो काफे शांदार है और हो सकता है आगे भी अच्छा ही पर्फॉर्मस करेंगे तो इसकी वज़े से आपको काफे जादा फायदा हो सकता है और यह टीम आपको 100% ग्राइड लिग जिताके दे सकती है तो इसलिए 100% ग्राइड लिग के लिए उसकी जगा दोस्तों प्लीज इसे ज़रूर इसकी काफे बढ़िया टीम बढ़ चुके इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते सेव कर लेते और आखिर में यही कोंगा दोस्तों कि अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर क्याप्टन और वाइस-क्याप्टन सही नहीं तो आप जरू मुश्किल है आपको मेरी सभी तीनों टीमें अच्छी लगी होगी मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर लगा हो तो इसे प्लीज प्लीज लाइक शेर और कमेंट जरू कर दीजे चाइनल को भी अगर अब तक आपने सब्सक्राइब निक है तो सब्सक्राइब भी कर बेल आइकन को प्रेस करके अल पर भी क्लिक करना ना भूले ताकि ऐसे वीडियो आप तक पोस्टे रहे तो ठीक है दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही मिलते अगले वीडियो में उससे पहले एक बात और जरू कहूंगा कि दोस्तों टेलिग्राम की लिंक डिस्क्रिप् कि अल दुचर को में पॉटपर ke दसे मोगी वीडियो में वीडियों दोस्तों कि भी करतेमके ज़क्पिन अल वीडियो ओिंक र्रेस है भी भीडियों के ज़कर सूज